मैं आपके लिए लेके आई हूँ Paneer की बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी। इस रेसिपी को इससे पहले आपने नहीं ट्राई किया होगा, इसकी मैं गारंटी देती हूँ आपको। आज की मेरी इस Paneer की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, आपको और आपके पूरे परिवार को बहुत ही पसंद आने वाली है। तो चलिए देना करते हुए हम रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं या फिर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सबसे पहले हम यहाँ पे गैस को ऑन कर लेंगे, कढ़ाई को रख लेंगे। कढ़ाई जैसे ही गर्म हो जाएगी हम इसमें डाल देंगे तेल। यहाँ पे तेल का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा करें और प्याज यहाँ पे ले लेंगे हम। प्याज मैंने यहाँ पे तीन medium size के प्याज लिए हैं, इस तरह से हम स्लाइसेस में इसे कट कर लेने हैं। और प्याज को हमें इस तरीके से फ्राई करना जैसे हम बिरयानी के लिए प्याज फ्राई करते हैं। एक बार चेक कर लें, अगर तेल गर्म हो गया हो तो प्याज को हम डाल देंगे तेल में। तो यहाँ पे तेल गर्म हो गया, प्याज को हम इस तरीके से डाल देंगे तेल में और ऐसे इसे चलाते रहे जब तक कि डार्क ब्राउन ना हो जाए प्याज। सो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप ना करें, आप इसे फुल वॉच करिए। अगर आपने यहाँ तक मेरी वीडियो को वॉच किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे पूरा वॉच करिए। रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। अगर आप फुल वॉच करेंगे तो आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्याज लाइट ब्राउन हो चुकी है अच्छे से। तो इसी तरीके से हमें फ्राई कर लेना है प्याज को। उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे किसी दूसरे बर्तन में। तो यहाँ पे मैंने प्याज को निकाल लिए है ऑयल से। इसी तरीके से हमें फ्राई करके निकाल लेने हैं प्याज को। उसके बाद मैं इसी ऑयल में फ्राई करूंगी लहसुन और अदरक। यहाँ पे मैंने चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली हुई है, दो इंच अदरक की। इस तरीके से हम डाल देंगे ऑयल में और इसे भी हम इसी तरीके से प्याज के जैसे फ्राई कर लेंगे। इसे हमें गरम गरम नहीं पीसना है, हमें रख देना है साइड में थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे देखिए ये ठंडा हो चुका है। एक ले लेंगे हम मिक्सर ग्राइंडर। फ्राई किए हुए प्याज और लहसुन को इस तरीके से हम डाल लेंगे मिक्सर ग्राइंडर में और इसका एक अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेंगे हम। ढक्कन को कर लेंगे हम बंद और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमें इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। चलिए इसे हम निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में। तो मैंने इसे निकाल लिया एक बाउल में। इसे रख देते हैं हम साइड में और बना लेते हैं हम टमाटर का भी पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए medium size के, इसे रफली चॉप कर लेंगे हम। उसके बाद हम इसे भी मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेंगे इस तरीके से और इसका भी हम एक अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेंगे। आप चाहिए तो टमाटर की जगह पे टमाटर की रेडीमेड जो प्यूरी आती है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसकी जगह पे, लेकिन मैं फ्रेश टमाटर का यूज़ कर रही हूँ, इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। ढक्कन को कर लेंगे हम बंद और इसे भी हम ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए टमाटर की जो प्यूरी है बनके तैयार हो चुकी है, इसे भी हम निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में। तो मैंने यहाँ पे टमाटर की प्यूरी को निकाल लिया है एक कटोरी में। तो इस तरीके से हमें निकाल लेने हैं और रख देंगे इसे साइड में। चलते हैं दूसरे प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने गैस को ऑन कर लिया है। कढ़ाई हम वही यूज़ करेंगे जिसमें हमने प्याज फ्राई किए थे, तेल भी हम वही यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, एक चम्मच हम जीरा का यूज़ कर रहे हैं और एक तेज पत्ते का। आपको तेल में डालने के बाद इस तरीके से आप मिला लें। मिलाने के बाद जैसे ही ये पक जाए, अच्छे से खुशबू आने लगे, इसमें डाल देंगे डेढ़ चम्मच के करीब हम लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और गैस का फ्लेम आप यहाँ पे लो रखें ताकि आपकी मिर्ची और हल्दी जो जले ना। तो इस तरीके से हम चला लेंगे। उसके बाद हम यहीं पे डाल देंगे टमाटो प्यूरी जो हमने बनाई थी। लाल मिर्ची पाउडर का यूज़ मैंने डेढ़ चम्मच के करीब किया हुआ है, आप कम ज़्यादा यहाँ पे कर सकते हैं आपके तीखे के हिसाब से। तो इसे इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। और हल्दी और मिर्ची पाउडर का जो यूज़ मैंने पहले तेल में किया है इसके लिए किया है, जो सब्जी का कलर है वो बहुत ही अच्छा आता है।
आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे हम ढक्कन को कवर कर देंगे और इसे छोड़ देंगे हम लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुका है, ढक्कन को हम हटा लेते हैं, चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए टमाटर पक चुका है। उसके बाद हम यहीं पे ऐड कर देंगे प्याज और लहसुन की जो हमने पेस्ट बनाए थे उसे। पेस्ट को डालने के बाद हम इसे मसालों में अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे ऐसे ही चलाते हुए। तो यहाँ पे जो मैंने गैस का फ्लेम रखा है ये लो रखा हुआ है ताकि मसाले नीचे लगे ना। तो इस तरीके से हमने चला लिया है। अब यहाँ पे सूखे मसाले ऐड कर लेंगे। एक चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, नमक आपको आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करना है। तो यहाँ पे मैंने kitchen King masala का यूज़ किया है एक चम्मच। आप garam masala का यूज़ कर सकते हैं या फिर सब्जी मसाला। इसे भी हम एक में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसे ढक्कन से कवर कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम अभी लो ही रखा है और यहाँ पे छोड़ देंगे हम पाँच मिनट के लिए पकने के लिए। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं, ढक्कन को हम हटा लेते हैं, मसालों को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मसाले अच्छे से पक चुके हैं, तैयार हो गए हैं पक्के। तो इस स्टेज पे हम डाल लेंगे दही। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच दही का यूज़ किया है। तो इस तरीके से हम दही को डाल लेंगे और यहाँ पे गैस का फ्लेम हमें ऑफ कर देना है और इस तरीके से मसालों में अच्छे से दही को मिला लेंगे। जैसे ही मिला लेंगे हम गैस का फ्लेम ऑन कर लेंगे। तो देखिए ये दही अच्छे से मसालों में मिल गई है। अब हम इसे क्या करते हैं, गैस के फ्लेम को ऑन कर लेते हैं। ढक्कन को फिर से कवर करके हम पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे। फिर से हम इसे ढक्कन को हटा लेते हैं। पाँच मिनट हो चुके हैं। मसालों को फिर से हम इस तरीके से एक बार चला लेंगे। तो देखिए यहाँ पे गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है ताकि मसाले नीचे लगे ना। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो मैंने यहाँ पे 200 सौ एम एल के करीब पानी का यूज़ किया है। पानी को डाल के इस तरीके से हमें मिक्स कर लेना है, चला लेना है। उसके बाद हम इसी स्टेज पे डाल देंगे Paneer. तो मैंने Paneer जो लिया है 200 ग्राम लिया है, इस पीसेस में कट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे Paneer को फ्राई नहीं किया, आप चाहिए तो इसे फ्राई भी कर सकते हैं, फ्राई करके भी आप डाल सकते हैं। Paneer डालने के बाद हम इसे अच्छे से मसालों में मिक्स कर देंगे और इसे हम ढक्कन से कवर कर देंगे। कवर करने के बाद यहाँ पे गैस का फ्लेम आपको लो रख देना है, पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देना है। तो पाँच मिनट हो चुके हैं। यहाँ देखिए सब्जी हमारी बनके तैयार है Paneer की। एक चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ घी। तो ये देसी घी का यूज़ किया है मैं कि कोई भी सब्जी बना रहे हैं लास्ट में आप एक चम्मच देसी घी का यूज़ ज़रूर करें, इससे ग्रेवी का जो कलर है बहुत ही अच्छा आता है। मिनट के लिए हम कवर कर देंगे ढक्कन को। यहाँ पे एक मिनट हो चुका है, ढक्कन को हटा लेते हैं और यहाँ पे कुछ हरी मिर्ची हम बीच से कट करके डाल देंगे। एक बार हम सब्जी को चला लेते हैं ऐसे। तो यहाँ पे देखिए कलर और टेक्सचर ग्रेवी का कितना बढ़िया आया है। लग रही है ना एकदम होटल की सब्जी, ये होटल के जैसी। तो मैंने आपको कहा था ना कि इस तरीके से Paneer Ki Sabji आपने नहीं ट्राई की होगी, मेरी गारंटी है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपके फैमिली को आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। आज की मेरी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन आप क्लिक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you so much friend जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब कर लिया है और जिन्होंने नहीं किया है प्लीज़ वो भी मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए।